तो हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel TechnoAlFaj. और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मोबाइल का Contact number sim में kaise copy कर सकते हैं। जी हाँ मेरे दोस्तों, अगर आप जो कॉन्टैक्ट नंबर को अगर आप जो sim में copy करना चाहते नहीं, अगर आप जो mobile ka number अगर आप जो है sim में copy करना चाहते हैं तो दोस्तों आप जो परेशानी से फ़ोन नंबर को आप जो है sim में copy कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बिना टाइम इसकी वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट मेरे दोस्तों ने भाई कि अभी तक तो वीडियो को लाइक नहीं की तो लाइक कर दो और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि दोस्तों आपने मोबाइल में आप जो डायलर पैड को ओपन करेंगे, यानी कि दोस्तों जहां से आप कॉल लगाते हैं उस डायलर पैड को ओपन करेंगे। चलिए अब दोस्तों मैं डायलर पैड को ओपन कर लेता हूं। और यहाँ पर दोस्तों डायलर पैड को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में जितना भी नंबर सेव होगा यहाँ पे आपको दिख जाता है, जो कि आप देखते हैं ये है कॉन्टैक्ट नंबर। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक जो है थ्री डॉट या फिर दो डॉट का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आपको सेटिंग्स का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, तो यहाँ आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यानी कि दोस्तों आप जो अपने मोबाइल का डायलर पैड ओपन करके आप जो है डायलर पैड के सेटिंग में चले जाएंगे और यहाँ पे आपके सामने कुछ इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा sim card contacts का ऑप्शन, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों जो sim में आप जो है कॉन्टैक्ट नंबर को अगर आप जो है copy करना चाहते हैं उस sim को सिलेक्ट कर लेंगे, उस नंबर को सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है अपने हिसाब से देख लेंगे और यहाँ पे आप जो सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने कुछ इंटरफेस आ जाता है। तो जितना भी कंटेंट आपके sim में जो है सेव होगा यानी copy मतलब होगा यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे और भी आप जो है मतलब sim में copy करना चाहते हैं मोबाइल का जो भी नंबर है, तो यहाँ पे आपको जो है थ्री डॉट या फिर दो डॉट का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आपको इंपोर्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आप देखते हैं मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों जितना भी नंबर आप जो है sim में copy करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप एक एक करके सिलेक्ट कर सकते हैं। या फिर दोस्तों यहाँ पे आपको जो देखते हैं सेलेक्ट आइटम्स का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे आप जो टिक लगाएंगे तो यहाँ पे सारा नंबर आपके मोबाइल में जितना भी नंबर यहाँ पे होगा यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे copy करने के लिए sim में यहाँ पे आपको इंपोर्ट का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो फिर से यहाँ पे आपको इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा देर वेट करेंगे, लोडिंग लेगा और यहाँ पे इंपोर्टिंग होगा, तो थोड़ा देर वेट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे जो है पूरा यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर जो है मोबाइल का जितना भी नंबर है यहाँ पे जो है sim में copy हो चुका है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से दोस्तों आप जो अपने मोबाइल का कॉन्टैक्ट नंबर आप जो है sim में copy कर सकते हैं, अपने mobile ka number आप जो है sim में copy कर सकते हैं बड़ी आसानी से। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा दोस्तों इस वीडियो Comment बॉक्स में जो पता है, और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करें और चैनल पे ना चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेगा अगले वीडियो में, तब तक दीजिए इजाजत, थैंक यू सो मच।